Can you think of the advantages of writing on a hard surface and what could have been the difficulties? क्या आप सोच सकते हैं कि एडवांटेज क्या होगा हार्ड सरफेस में लिखने का या फिर डिफ़िकल्टीज क्या होती होंगी? एक स्टोन में लिखने में, मेटल में लिखने में डिफ़िकल्टीज क्या होंगी और उसका एडवांटेज क्या होगा? Just think about it and read the continue chapter. There were, there were many other things that were made and used in past. Those who study these objects are called archaeologists. जो भी इन सब के पुरा हमारे जो history के बारे में जो भी खोज करते हैं, जो भी फाउंड ढूंढते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? आर्कियोलॉजिस्ट। आर्कियोलॉजिस्ट ही जो है वो मतलब वो पर्सन वो होते हैं जो कि उन्हें आर्कियोलॉजिस्ट कहते हैं उन लोगों को जो कि खोज करते हैं, पुराने इतिहास की, history की खोज करते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? Archaeologist. They study the remains of the buildings made by stone and brick. वो किस चीज़ के लिए स्टडी किया उन्होंने कि कैसे जो रिमेन बची कुची बिल्डिंग्स जो बची हुई हैं स्टोन की और ब्रिक की, पेंटिंग वहाँ की, स्कल्पचर्स, जो स्कल्पचर्स होते हैं जैसे मूर्तियाँ बनी हुई रहती है ना, एक जिस तरह से आपने देखे होंगे कुछ आकृति बनी रहती है, उसे स्कल्पचर्स कहते हैं। They also explore and excavate, dig under the surface of the earth. Excavate मतलब होता है जो कि आ, उन्होंने खुदाई तक किया, खुदाई करके भी उन्हें जो चीज़ें मिली उसमें भी जो है उन्होंने क्या मिला, टूल्स मिले, वेपन्स मिले, pots, pans, ornaments and coins. Some of these objects may be made of a made of stones, other of bone, baked clay और मेटल। जो भी चीज़ें मिली वो ज़्यादातर चीज़ें किससे बनी थी? स्टोन से, बोन से, बेक्ड क्ले से और मेटल से। Objects that are made of hard imperishable substances usually survive for a long time. जो ऐसे ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो हार्ड बने होते हैं और जिनका जो मतलब सब्सटेंसेस मतलब कि जो बहुत देर तक रुक सकते हैं, इम्प्रेसिबल मतलब कि जो डिस्ट्रॉय ना हो, जो टिक पाएँ, अलग अलग सर्कमस्टांसेस में टिक पाएँ, वो उसको सर्वाइव, वो क्या है उस तरह की जो चीज़ें होती हैं मतलब हार्ड सब्सटेंसेस की जो बने होते हैं वो लॉन्ग टाइम तक टिक सकते हैं। Archaeologist also look for bones of animals, bird and fish to find out what people ate in the past. और उन्होंने क्या किया, उन्होंने बोन्स भी फाइंड आउट की एनिमल्स की, बर्ड्स की, फिश की, जिससे कि उन्हें पता चला कि पास्ट में लोग क्या खाते थे, प्लांट्स कौन से खाते थे, किस तरह के प्लांट्स पुराने टाइम पे सर्वाइव करते थे और कैसे वो सीड्स को ग्रेन मतलब कैसे वो नई नई प्लांट्स ग्रो करते थे, कैसे ग्रेन्स को यूज़ करते थे for their lives. That archaeologist find about. और इन सब की खोज किसने निकाली? आर्कियोलॉजिस्ट ने।
Would have been burned and they survive in a charred form. जो वुड है वो जले हुए पाए गए। इससे पता चला कि उन्हें किस किस तरह से सर्वाइव करते थे। उस टाइम पे वुड का क्या यूज़ होता था? फॉर द जलने के लिए, जलने के लिए यूज़ होता था। कुछ भी जो है जलाने के लिए वो लोग वुड का यूज़ करते थे। तो आपको लगता है कि आर्कियोलॉजिस्ट जो है वो ईजिली फ्रिक्वेंटली जो है ये सारी चीज़ें फाउंड कर पाए, ये सारी चीज़ें ढूंढ पाए? लेफ़्ट में जो आपको ये पॉट दिखाई दे रहा है ये एक ओल्ड सिटी का पॉट है जो कि forty four thousand seven hundred years ago जो है उस इस तरह के पॉट को यूज़ किया जाता था। राइट साइड पे आपको ये सिल्वर के दिखाई दे रहे होंगे coins, that is used about the from about two thousand five hundred years ago. And you now you have to make difference that what you what coin you are using in these days nowadays and what is the difference between this coin, means coins between this nowadays and this coins. Historians, that is scholar who study the past, often use the word source to refer to the information found from manuscripts, inscriptions and archaeology. Historians जो है वो हमेशा अपने history में, अपने स्कॉलर्स में जो उन्होंने स्टडी किया पास्ट में, उन्होंने हमेशा रेफर करते हैं सोर्स। सोर्स मीन्स किसके थ्रू उन्हें ये बात पता चली, मैन्युस्क्रिप्ट के थ्रू, इंस्क्रिप्शन के थ्रू या फिर आर्कियोलॉजी के थ्रू। आर्कियोलॉजी मैंने आपको बताया जो खोज करने की खोज करते हैं। हिस्टोरियंस मीन्स जो इतिहास को लिखते हैं। So once source are found, learning about the past becomes an adventure. एक बार जब सोर्सेज सारे मिल जाते हैं और जब वो लोग पास्ट को एक के बाद एक जो है बिट बाय बिट जब उसे अरेंज करते हैं तो वो जब रिकंस्ट्रक्ट करते हैं तो कितना एडवेंचरस लगता है। कितना हम जब एक के बाद एक चीज़ सोच सकते हैं तो हमें कितना एडवेंचरस लगता है, वाओ पास्ट में ऐसा हुआ, ये सब चीज़ें हुई। That sound so much interesting. How by the you can say कि जो हिस्टोरियंस हैं और आर्कियोलॉजिस्ट हैं वो दे आर लाइक डिटेक्टिव्स, जो कि सारे सोर्सेज और क्लूज़ को फाइंड आउट करते हैं जिससे कि हम अपने पास्ट को जान सकें। वन पास्ट और मैनी पास्ट एक है या फिर कई सारे। Did you notice the title of the book our past? आपने इस जो देखा होगा हमारे जो इस बुक का टाइटल है वो क्या है, our past. We have use the word past, past है, पास्ट नहीं past, in plural to draw attention to the fact that the past was different for different group of people.
हम कभी भी किसी भी बात के लिए पूछते हैं, अभी आपने देखा होगा जब आप दो तीन लोगों से एक ही चीज़ के बारे में, किसी भी history के बारे में जानना हो, अपने ही घर में अगर आप दादी दादा से कुछ पूछेंगे तो वो अलग बताते हैं, थोड़ा सा डिफरेंट होता है, और अगर नानी नाना से उसी बात को पूछेंगे तो थोड़ा सा और डिफरेंट होगा, मोर और लेस थोड़ा सा सेम होगा, लेकिन कुछ चीज़ें बहुत डिफरेंट होंगी। तो यही है पा-, इस, it's all about the past. Past में भी क्या होता है कि इसीलिए इसे प्लूरल फॉर्म दिया गया है past, because it has many phrase. Past जो है वो कई कई लोगों के थ्रू अलग-अलग है। हमारा जो इतिहास है वो हर इंसान ने अब मतलब जिससे भी आप ग्रुप ऑफ पीपल जो है उनके लिए अलग-अलग है वो चीज़, किसी के थ्रू ऐसा है, किसी के थ्रू कुछ और है थिंकिंग उनकी। For example, the lives of herders और farmers were different from those of kings and queens. जैसे क्वीन और किंग का जो पास हो, आ, पास्ट होगा वो अलग होगा, हर्डर और फार्मर्स की जो लाइफ का पास्ट होगा वो अलग होगा। The lives of merchants were different from those who craft person. तो हमें किससे पता चला? अब देखिए आपको अलग-अलग लोगों से जब मैन्युस्क्रिप्ट मिलेगी तो वो अपने according what they are thinking they will write according to that only. तो जो उनकी सोच होगी और जो वो लोग फील कर रहे होंगे, जो उनके साथ हो रहा होगा, उस तरीके से वो पास्ट लिखेंगे। इसीलिए जैसा जो पर्सन होगा उसी तरह से उसके पास्ट की जो डेफिनेशन है वो चेंज होती जाएगी। So also this is it, uh, also as is true even today, people follow different practice and custom in different parts of the country. और ये भी बात सच्चाई है कि हम अलग-अलग जगह पे अलग-अलग कल्चर यूज़ करते हैं। लाइक आपको नॉर्थ ईस्ट में अलग कल्चर मिलेगा, आपको साउथ में अलग कल्चर मिलेगा, वेस्ट में अलग कल्चर मिलेगा, तो आपको हर जगह जगह अलग-अलग कल्चर मिलता है। तो वही चीज़ पहले भी हुआ करती थी। So, uh, example, for example, today most people living in the Andaman Island, Island get their own food by fishing, hunting and collecting forest produce. आज के टाइम पे जो भी अंडमान के आसपास रहते हैं, अंडमान में रहते हैं, वो अपना खुद का fishing, hunting and collecting of the forest produce करते हैं, खुद करते हैं। By contrast, most of the people living in a cities depend on other for supplies of food. लेकिन इसी के ऑपोजिट जो यहाँ सिटी में रहते हैं, जो डेवलप एरियाज में रहते हैं, वो लोग क्या करते हैं, वो लोग अब वो हम अपना फूड के लिए किस पे डिपेंड है, ऑब्वियसली अदर सोर्सेज पे। हम शॉप पे जाते हैं, हमें जो चाहिए होता है वो लेते हैं, हम उस तरह से ख़रीदते हैं। Even if the people are searching for meat also, they are just going to the shop only, but not this practice is not in the island, in Andaman Island.
Beside there is an other of different kind of difference we know a great deal about kings and the battles they fought because they kept records of the victories. इसके अलावा हमें किंग के लाइफ के बारे में पता चला, उनके क्या क्या एडवेंचरस थे, उनकी जो आ, जो बैटल्स थी उसके बारे में पता चला हमें कि कैसे, क्योंकि वो लोग अपनी हर विक्ट्री को क्या करते थे, रिकॉर्ड करते थे। Generally ordinary people such as hunter, fishing folk, gatherers, farmers and herders did not keep record of what they did. देखिए किंग ही जो है, किंग और जो ही अपना रिकॉर्ड रखा करते थे, जो और जो नॉर्मल पीपल हुआ करते थे लाइक हंटर्स, फार्मर्स, गैदरर्स, ये सब लोग अपना कोई भी रिकॉर्ड नहीं रखते थे। While archaeologist help us to find out about their lives, लेकिन उसके बावजूद जो है उनके बारे में पता चला, आर्कियोलॉजिस्ट ने उनके बारे में भी, उनकी लाइफ के बारे में भी पता लगाया। कैसे? There is a much that remains unknown, लेकिन जो भी कुछ किंग के थ्रू लिखा हुआ था, क्योंकि जिस तरह से किंग फार्मर्स हर्डर्स को यूज़ करते थे उसके थ्रू जो लिखा था उससे उनकी लाइफ के बारे में पता चला। लेकिन फिर भी ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि अभी जानने के लिए बाकी हैं। What do dates mean? If somebody ask you the date, you will probably mention the day, month and year. अगर कोई आपसे कोई चीज़ बोलेगा कि हाँ ये डेट लिख दो, तो आप ज़्यादातर क्या मेंशन करोगे? डेट, डे, मंथ, ईयर, यही। Two thousand and something, like you year जो है, जैसे ये टू थाउजेंड ट्वेंटी चल रहा है तो you mention two thousand twenty और whatever the year is there. Like I will ask you about your birth date, then you will write the month, year and day. Okay, so these years are counted from the date generally assigned to the birth of Jesus Christ. ये जो डेट्स हम जो यूज़ करते हैं वो किसके बर्थ के बाद, जीसस क्रिस्ट के बर्थ के बाद यूज़ हुई हैं। The founder of Christian Christianity, ये कौन है? जीसस क्रिस्ट कौन है? Founder of Christianity. Means 2000 means 2000 years after the birth of Christ. 2000 अगर हम यूज़ करते हैं तो इसका मतलब ये है कि फर्स्ट डेट कब से स्टार्ट हुई? जिस दिन क्रिस्ट का बर्थ हुआ, तो उस दिन से हम डेट काउंट करते हैं। और अगर ये 2020 है तो मीन्स 2020 इयर्स बिफोर जो है क्रिस्ट का बर्थ हुआ। All dates before the birth of Christ are counted backwards and usually have the letter B C. और हम इसमें जो है बैकवर्ड यूजुअली करते हैं, जो क्रिस्ट के बर्थ के पहले की डेट हम जो काउंट करते हैं उसे हम क्या लिखते हैं? बी सी, यानी कि बिफोर क्रिस्ट। बिफोर क्रिस्ट मतलब कि क्रिस्ट का जो बर्थ से पहले। तो अगर हम बी सी टू थाउजेंड बोलते हैं तो इसका मतलब ये है कि क्रिस्ट के बर्थ के 2000 साल पहले।
Two thousand twenty years before तो उनका जो है उनका बर्थ हुआ और उससे भी दो हज़ार साल पहले की बात है ये, तो almost four thousand. So added on in this book we will refer to dates going back from the present, और इसमें हम जो है रेफर करेंगे आज से प्रेजेंट के, प्रेजेंट डेट से हमने इसमें इस बुक में जो इन्होंने डेट्स दी हैं वो प्रेजेंट डेट से दी हैं, two thousand as our starting point. जैसे कि आपको बताया ना, जैसे टू थाउजेंड, थ्री थाउजेंड, इस तरीके से उन्होंने इस बुक में डेट्स दी हैं। अब मैं आपको लेटर्स और डेट्स के बारे में बताऊंगी कि हम क्या यूज़ करते हैं। बीसी तो आपको पता चल गया, बिफोर क्रिस्ट बर्थ। बीसी हम किसके लिए यूज़ करते हैं? बिफोर क्रिस्ट बर्थ। जो हम आज की डेट यूज़ करते हैं वो कौन सी यूज़ होती है? क्रिस्ट के बर्थ के बाद वाली। और जो क्रिस्ट के बर्थ से पहले वाली है उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं? बीसी। और कई बार आप लोगों ने एडी भी देखा होगा। AD is used for the, this is a Latin word Anno Domini, ये एक लैटिन वर्ड है। इसका मतलब होता है in the year of the Lord, means जो लॉर्ड का ईयर, मतलब कि भगवान का साल। सो the Christ जो है, आई क्रिस्ट, मतलब कि क्रिस्ट, उनके क्रिश्चियन के भगवान कौन थे? क्रिस्ट थे। सो कई बार वो लोग एडी का भी यूज़ करते हैं, Anno Domini. So 2012 can be also written as AD 2012। और अगर 2012 को हम ये लिखना हो तो हम ऐसे भी लिख सकते हैं 2000 AD 2012, AD 2020. Sometimes CE use instead to AD and BCE instead of BC. कई बार AD जो है CE use होता है AD की जगह और BCE use होता है BC की जगह। कैसे? जैसे लेटर है CE, इसका मतलब होता है common era. BCE means होता है बिफोर कॉमन एरा, मीन्स जो we use the term AD हम किसके लिए यूज़ कर रहे हैं? क्रिस्ट के बर्थ के बाद के लिए, तो वो क्या हो गया? कॉमन एरा मीन्स CE। और जो है BC हम किसके लिए यूज़ कर रहे हैं? बिफोर क्रिस्ट के लिए, यानी कि BCE क्या हो गया? ये बिफोर कॉमन एरा, ठीक है ना। So we use these terms because of the Christian era is now used in the most of the countries of the world. तो क्रिश्चियन कॉमन एरा ही जो है वो यूज़ होता है, क्या सी ई, सी ई ही यूज़ होता है ज़्यादातर क्रिश्चियन वर्ल्ड्स में, मतलब जो क्रिश्चियन कंट्रीज़ हैं वो उसमें पूरा जो है यही यूज़ होता है। In India we begin using this form of dating from about 200 years ago. और हम इंडिया में लेकिन हम लोग क्या यूज़ करते हैं, हम प्रॉपर डेट यूज़ करते हैं from about 2000 years ago, 3000, like this only.
So and sometimes letter BP meaning before present. और कई बार इंडिया में क्या यूज़ होता है, बीपी यूज़ होता है बिफोर प्रेजेंट, मतलब कि आज से इतने साल पहले। So this is the terms of using the dates. As we have seen that inscriptions are inscribed on hard surface. Many of these were inscribed several hundred of years ago. All inscriptions contain both scripts and languages. Languages which are used as well as scripts have changed over time. So how do scholars understand that was what was inscribed? This can be done through a pro, process, pro, sorry, process known as decipherment. जो इंस्क्रिप्शन थी वो हार्ड सरफेस में लिखी गई हैं और बहुत साल पहले लिखी गई हैं। तो इसमें जो है आप जानते होंगे कि कैसे जो है वो इतनी अलग-अलग लैंग्वेजेस में लिखी गई है, तो किस त-, अ, उस टाइम पे इतनी सारी वक्त जैसे जैसे बदलता गया, पहले प्राकृत होती थी, फिर कुछ तमिल में लिखी गई, फिर कुछ संस्कृत में लिखी गई। तो आर्के चेंजेस इन लैंग्वेजेस, तो आर्कियोलॉजिस्ट कैसे पढ़ पाते थे? Just because of the process known as the decipherment. Decipherment होता है जो कि आकृतियों से और उनके डिज़ाइन ऑफ लेटर्स से, जो लेटर होते थे उस टाइम पे उसके डिज़ाइन से वो लोग समझते थे कि ये क्या लिखा होगा, वो कोरिलेट करते थे, कोरिलेट करके उसको क्या करते थे, उसको अंडरस्टैंड करते थे कि ये क्या-क्या लिखा है। तो इसके थ्रू उन्होंने इस चीज़ को खोज निकाली। और फेमस जो है वो एग्जाम्पल है डेसिफरमेंट का इजिप्ट में, जो कि क-, आ, कं-, आ, किसके बारे में है, नॉर्थ अफ्रीका कंट्री के बारे में है। A country in North Africa where there were kings and queens about 500 years ago. वहाँ के किंग्स एंड क्वींस के बारे में 5000 साल पहले वहाँ के किंग्स एंड क्वीन के बारे में। तो this is the area of the north coast area in Egypt, that is Rosetta. And यहाँ पे जो है इनकी इंस्क्रिप्शन जो है वो 3 लैंग्वेजेस में हुई, ग्रीक में और 2 फॉर्म्स ऑफ इजिप्शियन। तो जो स्कॉलर ग्रीक समझते थे उन्होंने ग्रीक को समझा, जो स्कॉलर इजिप्शियन लैंग्वेज समझते थे उन्होंने इजिप्शियन, अ, इजिप्शियन लैंग्वेज को sign by sign, side by side जो है वो उसको डिफाइन करते गए। मतलब एक साथ ग्रीक स्कॉलर्स भी और इजिप्शियन स्कॉलर्स भी, वो दोनों उस चीज़ को समझते चले गए और उसको कोरिलेट किया। Then they made the story. As you can see, a lion stood for L, a bird for A. Once they knew what is the letter stood for, they could read other inscription as well. तो जैसे ही वो लोग समझ जाते हैं कि कौन सा लेटर किसके लिए यूज़ किया गया, जैसे कि लॉयन के लिए एल और बर्ड के लिए ए यूज़ किया गया हो, तो उसी तरीके से फिर उन्होंने जिस, अ, उस, उस तरह से कोरिलेट किया, वो जान गए कि इसको ये बोला जाता है, इसको ये बोला जाता है। तो इसी तरह से उन्होंने बाकी इंस्क्रिप्शंस भी पढ़ ली।
तो this is your chapter. I hope you all know everything in this chapter and understood very clearly. Thank you.